तो आप सबको जोहार और जैसा कि आप यहाँ पर न्यूज़ देख सकते हो कि झारखंड विधानसभा में कैसे हुआ था नियुक्ति घोटाला, इन लोगों को ठहराया गया था दोषी। चलिए देख लेते हैं कि इसके पीछे का माजरा क्या, मामला क्या था और किन किन को दोषी जो है वो ठहराया गया था। विधानसभा में अवैध नियुक्ति और प्रमोशन का मामला लंबे समय से चल रहा है। राज्य के पहले स्पीकर इंदर सिंह नामधारी के कार्यकाल में दो सौ चौहत्तर व स्पीकर आलमगीर के कार्यकाल में 324 लोगों की नियुक्ति हुई थी। वहीं स्पीकर शशांक शेखर भोक्ता ने गलत तरीके से लोगों को प्रमोट किया था। श्री नामधारी के समय एक जिला से 70 फीसदी लोगों की बहाली की गई थी। आलमगीर के समय नियुक्ति में पैसे की लेन देन का मामला यहाँ पर सामने आया था। तत्कालीन राज्यपाल सीप्ते रजी ने जांच के आदेश दिए थे। पहले सेवानिवृत्त न्यायाधीश लोकनाथ प्रसाद ने जांच की और उसके बाद जांच का जिम्मा जो है वो सेवानिवृत्त न्यायाधीश यहाँ पर विक्रमादित्य प्रसाद को मिला था। 2018 में यहाँ पर विक्रमादित्य ने तत्कालीन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू जी को जांच की रिपोर्ट सौंपी। तो श्रीमती मुर्मू जी ने जांच रिपोर्ट विधानसभा को कार्रवाई के लिए भेज दिया, जब उनको लगा कि शायद इसमें सही में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है ही। इनको माना गया था दोषी। पूर्व स्पीकर इंदर सिंह नामधारी, आलमगीर आलम, इसके अलावा शशांक शेखर भोक्ता, तत्कालीन पूर्व तीन विधानसभा के सचिव और छह से ज्यादा विधानसभा के पदाधिकारी और कर्मी। विधानसभा अध्यक्ष को मिला था कार्रवाई का निर्देश। झारखंड विधानसभा नियुक्ति घोटाले की जांच की जांच जस्टिस विक्रमादित्य प्रसाद की एक सदस्यीय आयोग ने की थी। यहाँ पर आयोग ने राज्यपाल को वर्ष 2018 में रिपोर्ट सौंपी थी और रिपोर्ट के आधार पर राज्यपाल ने विधानसभा को कार्रवाई करने को कहा था, लेकिन उक्त आयोग की रिपोर्ट पर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई थी और उसकी रिपोर्ट को जांचने के लिए एक दूसरा आयोग भी बना दिया गया है अब जाके। तो झारखंड हाई कोर्ट ने की है सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट ने यहाँ पर झारखंड विधानसभा में लगभग डेढ़ सौ से अधिक अवैध नियुक्तियों के मामले में दायर जनहित याचिका आरटीआई पर मंगलवार को सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी व विधानसभा का पक्ष सुना। इसके बाद यहाँ पर खंडपीठ ने इस मामले में जस्टिस विक्रमादित्य प्रसाद की एक सदस्यीय आयोग द्वारा तैयार की गई जांच रिपोर्ट प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। तो यहाँ पर मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो गया है और इसको लेकर आगे कार्रवाई करने की पूरी तैयारी चल रही है और उसी वजह से यहाँ पर झारखंड हाई कोर्ट की तरफ से भी यहाँ पर ऑर्डर आ चुका है और यहाँ पर वो जो रिपोर्ट जो बनाई गई थी यहाँ पर जस्टिस विक्रमादित्य की तरफ से, तो उसको वापस से यहाँ पर लाया जा रहा है, उसको जांच परखा जाएगा। उसके बाद आगे की कार्रवाई जो है वो की जाएगी कि सही में घोटाला हुआ था या फिर किसने किया था। सारा जो रिपोर्ट या फिर जो भी सारी चीज़ें हैं वो बाहर निकल आएंगी, यानी कि गड़े मुर्दों का अब खोदा जा रहा है। अब जो भी सामने आएगा वो तो धराने वाला है। जोहार।